नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM की जो नई फैसला आने वाले हैं उसको लेकर नया अपडेट आ रहे हैं, जो कि इसमें अब नया मामला आ गया है। क्या कुछ है सारी अपडेट हम आपको बताने जा रहे हैं और फैसला से पहले अब ये हो सकते हैं। तो एएनएम की बहाली प्रक्रिया को लेकर जो भी अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे हैं उन सारे अभ्यर्थियों के लिए ये अच्छी खबर है कि आप सबके जो बहाली के प्रोसेस होंगे वो आगे की जो प्रक्रिया होने वाली है वो पूर्ण रूप से अच्छे तरीके से करवाए जा रहे हैं। तो क्या कुछ फैसला आने वाले हैं और कब तक आएंगे वो भी हम लोग जानेंगे, क्योंकि आप लोगों का जो रिजर्व जजमेंट है उसको रोक कर रखा गया है और अब तो आज और कल प्रकाशित नहीं किए जा सकते हैं, क्योंकि अब वैसे हमने आपको कल ही बता दिए थे कि अब आएंगे तो मंडे को ही आएंगे, इसकी जो फाइनल फैसला है। लेकिन इस बीच अब जो नया एलपीए केस है, जो नई मामला दर्ज किया गया है, आप सबको पता है कि बिहार सरकार पर नया एलपीए केस फाइल किया गया है। अब उनकी भी हेयरिंग डेट मिलने वाली है, क्योंकि इस केस के भी अब एक सप्ताह लगभग हो चुके हैं, क्योंकि इसकी रजिस्ट्रेशन डेट आप देखिएगा तो 20 अप्रैल ही है। और आप सबके लिए अच्छी बात होंगे कि इसकी सुनवाई के बाद ही जो फाइनल जजमेंट आए तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फाइनल जजमेंट आ गया पता चला इसका सुनवाई हो रहा है, इसमें कुछ और डिसीजन आ गया, फिर से उसको आ, फिर से सारे प्रोसेस को वही से लाना पड़ेगा, जैसे सी डब्ल्यू जे सी में हुआ था कि सुनवाई हो गया था, सारा कुछ पब्लिश भी कर दिया गया था जो रिजर्व जजमेंट था, और उस जो काउंसलिंग जो अभ्यर्थियों ने केस किए तो उनके पक्ष में दे भी दिया गया था। लेकिन बाद में क्या हुआ, फिर वही एलपीए केस फाइल किया गया, फिर से अब तक इसका मामला चल ही रहा है। अगर इसके सुनवाई के बाद यदि एक दो हेयरिंग के बाद भी आता है, एक हेयरिंग भी हो जाए, उसके बाद यदि फाइनल फैसला आएंगे तो आप सबके लिए अच्छी बात ही होंगे। आप लोग समय लग रहा है तो आप लोग परेशान नहीं होइएगा, समय लग रहा है अच्छे से क्लियर होकर ही आएगा, नहीं तो आ जाएगा फिर इसके लिए दोबारा फिर इसकी सुनवाई होने लगेंगे तो फिर इस मामला में फिर से उसको रिमाइंड किया जाएगा, तो ऐसे में और परेशानियां हो जाती है और आप लोगों का विश्वास भी थोड़ा हो जाता है कि एक बार आता है फिर चल जाता है, फिर आता है फिर चले जाता है। तो इसका रजिस्ट्रेशन डेट 20 अप्रैल था, तो अब आप लोगों को इसका जो सुनवाई की जो तारीख है वो देखने को मिल सकते हैं। फ़िलहाल हम पटना हाईकोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर इसको चेक किए हैं, लेकिन अभी इनकी जो नई डेट है वो हेयरिंग का जो डेट है वो नहीं दिया गया है। लेकिन आप लोगों को अब तो आज, आज यदि नहीं मिलता है तो ये मंडे को ही इसको भी देखने को मिल सकते हैं। इसका जो सुनवाई की जो डेट है वो मंडे को ही देखने को मिल सकता है। अगर आज दे सकता है, मे बी आज भी आ सकते हैं, लेकिन अगर आएगा इसका अपडेट तो हम उसके रिगार्डिंग भी आपको सारी जानकारियाँ देंगे। जैसे कि आ, आप लोग लगातार पूछ रहे थे कि नए एलपीए केस का क्या हुआ जो बिहार सरकार पर किया गया है, तो अभी फ़िलहाल इस केस को लेकर कोई भी अपडेट नहीं दिया गया पटना हाईकोर्ट की तरफ से, लेकिन आएगा। केस फाइल किया गया है तो सुनवाई भी होंगे, इसकी जो हेयरिंग है वो भी आप लोगों को जल्द देखने को मिलेंगे। तो इसको लेकर आप लोग थोड़ा सा मतलब कि न्यूज़ से अपडेट रहिएगा। वैसे सारी अपडेट हम आपको बताते ही रहते हैं, जो कुछ भी होता है BTSC ANM को लेकर, चाहे आयोग की तरफ से कोई अपडेट आती है, चाहे पटना हाईकोर्ट की तरफ से, वो सारी सूचनाएँ हम आप तक ज़रूर पहुंचाते रहते हैं। तो आप लोग भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें, जिससे कि कोई भी अपडेट जारी किया जाए तो वो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और आप लोगों का फाइनल फैसला इंतज़ार करिए, आप लोगों को जल्द आप लोगों का फाइनल फैसला भी देखने को मिलेंगे। आप लोग जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे क्वालिफाई वाले अभ्यर्थी है, चाहे काउंसलिंग के आधार पर जो मांग कर रहे हैं, सारे अभ्यर्थी अपने जो फाइनल फैसला है उसको इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि ये जो फैसला आने वाला है वो किसके पक्ष में आएगा या किसके पक्ष में इसकी सुनवाई हुई है या किसको इसमें शामिल किया जाएगा। बहाली प्रक्रिया जो एएनएम की बहाली की प्रक्रिया होने वाली है उसमें किसको शामिल किया जाएगा ये किसी को नहीं पता है। ये फाइनल जजमेंट आएंगे, जो रिजर्व जजमेंट रखा गया है उसके बाद ही पता चल पाएगा। तो आप लोग थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें, जो कुछ भी होंगे आप लोग के अच्छे के लिए होंगे और गुड न्यूज गुड न्यूज ही आएंगे। थोड़ा सा सब्र करिए, जब इतना दिन आप लोग वेट किए, लगभग दो साल इंतज़ार किए इस बहाली को, तो थोड़ा सा और इंतज़ार कर लीजिए। निश्चित रूप से आप लोगों की जो बहाली की जो प्रक्रिया है वो बहुत जल्द और अच्छे मतलब कि अच्छे साफ़ सुथरा दिखने वाले हैं। तो और भी अपडेट आपको मिलते रहेंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिले।